Aamir Lone के बारे में ये बता दूं कि 2013 में नेशनल खेल लिया था इन्होंने। बहुत मेहनत की, 9 साल की उम्र थी, एक्सीडेंट हुआ, दोनों हाथ गवा दिए और जब परिवार वाले मिलने आए तो आमिर की माँ से ये कहने लगे कि इससे अच्छा तो ये होता कि बच्चा ख़त्म ही हो जाता। लेकिन आमिर ने हार नहीं मानी, लगातार मेहनत और मशक्क़त करते रहे और आप इनको बैट और बल्ले के साथ जब देखेंगे तब कहेंगे कि अरे वाह। और हाल ही में Sachin Tendulkar से मिलके भी आए हैं।
आज मैम सचिन सचिन सर के साथ बहुत अच्छा लगा, क्योंकि बचपन में जो मैंने ख्वाब देखा था कि मैं सचिन सर की तरह बन बनूं, लेकिन एक्सीडेंट के बाद बिल्कुल ये जो हमारा सपना ये टूट गया।
कैसा था वो?
लेकिन बहुत ठोकरें खाने पड़े एक्सीडेंट के बाद। हालांकि हमारे घर में फैमिली में बहुत कुछ था और ज़मीन भी बेची, सब कुछ बेच डाला ताकि मैं ठीक हो सकूं।
हम्म।
और फिर लोगों ने मेरे माँ बाप को कहा कि आपके पास इतना पैसा जो है आपने वेस्ट किया, इसको आपने क्यों बचाया, और इसके पास दोनों हाथ ही नहीं रहे। लेकिन मेरी दादी जी जो थी उन्होंने मुझे सबसे ज़्यादा जो है सपोर्ट किया। और दादी जी मुझे हर दफ़ा ये कहती थी, बेटा देखो किसी के ऊपर आप अपना जो जहन है वो फ्रेश, अपना जहन फ्रेश रखे, किसी के ऊपर मतलब ध्यान मत देना, किसी को कुछ भी कुछ भी आपको कहे उसकी तरफ ध्यान नहीं देना।
हम्म।
और बाद में मैंने मैम cricket जो आया मेरी ज़िंदगी में फिर से, वो एक हमारे घर में टेलीविज़न नहीं था और दूसरे के घर में टेलीविज़न देखने के लिए गया, तो उन्होंने अपना टीवी ऑफ किया, मुझे कहा कि आप यहाँ से निकल जाओ। और जैसे मैं निकला उस वक्त सचिन सर खेल रहे थे और फिर मैं ये आया कि मैं कहाँ से देखूँ ये cricket मैच, और पीछे उनकी खिड़की सी खिड़की थी और उस सुराख के बीच में से मैं सचिन सर को देख रहा था। और जैसे ही मैंने पूरा मैच देखा फिर मैं घर गया और सोच रहा हूँ कि ये cricket मैं खेलना चाहता हूँ और कैसे खेलूँ, हाथ नहीं है।
हम्म।
लेकिन मैंने दादी जी को कहा, दादी जी आप मुझे गेंद फेंकिए, और दादी जी को बिल्कुल गेंद नहीं आती थी, तो उन्होंने गेंद उठाई और बॉलिंग करने लगी। और मैंने बिलचा उठाया, यहाँ अपने नेक और शोल्डर के दरमियान बिलचा उठाया और वहीं जाता था मैं खेलने के लिए।
नहीं नहीं, ऐसे नहीं चलेगा, वो करके आपको दिखाना होगा। बल्ला लाया जाए भाई, बल्ला है हमारे पास,
हाँ बिल्कुल, अगर है तो प्लीज़ लाइए, जल्दी लाइए।
ये रहा, आ गया बल्ला।
और हाँ आइए, हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं,
और शैला बॉलिंग करेंगी। तो दादी को भी तो बॉल फेंकना नहीं आती थी।
<laughs>
चलिए फेंकिए,
चलो
पर छक्का नहीं मारना है आमिर।
नहीं नहीं, <laughs> छक्का तो वैसे भी नहीं जाता है, तो कोशिश करेंगे।
ओके, अरे वाह। <laughs>